हैलो प्यारे बच्चों कैसे हो आप प्यारे बच्चों आज मैं आप लोगों की क्लास थर्ड का इंगटिश की नैंटींध वक्ष्ट पर एक वीडियो लेकर आया हूँ प्यारे बच्चों इससे पहले मैंने 18 वक्षिट पर वीडियो बना दी हैं अगर आपने अभी तक वो नहीं देखी हैं तो सबसे पहले आप वो वीडियो देख लीजी सबसे पहले बच्चो यहां पर लिखना आपको name of student और यहां लिखनी है वो date जिस date को आप इस worksheet को complete कर रहे हो यहां पर बच्चो आप इस worksheet के बाद small text in English with comprehension कर पाएंगे तो बच्चो यहां पर हमें क्या है कुछ lines दी गई है जिनमें आपको यह बताना है कि यह activity अच्छी या बुरी है तो बच्चो देखो cleaning teeth daily is a अब बताओ रोज साफ दांस साफ करना अच्छी हाबत है बुरी आदत है it is a good habit chatting up early सुबह जल्दी उठना अच्छी आदत है बुरी आदत है good habit splitting on the wall दिवार पर थूकना अच्छी आदत है बुरी आदत है गटुपर बुरी आदत है cutting nails नाकोन काटना अच्छी आदत है बुरी आदत है बच्चो यह good habit है biting nails दांट चबाना नाकून चबाना नाकूमों को दांट से काटना ये बच्चो बहुत ही बुरी आदत है इसे बहुत बिमारियां फैलती है स्लिपिंग टी लेट ओवर ज़्यादा जेर तक सोना बच्चो बुरी आदत है हमें सुबह जल्दी उटना चाहिए कॉम्बिंग हैर बाल बनाना बच्चो एक अच्छी आदत है सबसे बहले बच्चो इसमें हमने अच्छी और बुरी आदते सीखी है कि दान साफ करना डेली दान साफ करना एक अच्छी आदत है सुबह जल्दी उटना एक अच्छी आदत है दिवारों पर थूखना बुरी आदत है, नाकून काटना अच्छी आदत है, नाकून चबाना दातों से नाकून चबाना एक बुरी आदत है, सुबह तक सोना, सुबह लेट उटना ये एक बुरी आदत है, कंगा करना बालों में ये एक अच्छी आदत है अब हमने एक paragraph पढ़ना है रागव wakes up at 6 a.m. डेली रागव सुबह 6 बज़े जागता है He takes bath at 7 a.m. सुबह 7 बज़े उश्नान करता है He has his breakfast at 7.30 a.m. साड़े साथ बज़े नाश्ता करता है He reached school at 8 a.m. 8 बज़े बच्चों वो स्कूल पहुंच जाता है He takes his lunch at 11 a.m. अपना lunch वो 11 बज़े लेता है He goes to home back at 2.10 p.m. अब 2 बज़े कर 10 मिनट पर वो वापिस अपने घर जाता है अब बच्चों यही बात को हमें यहाँ पर change करके लेए यहाँ लिखा है रागव अब देखो रागव wakes up इसके बदले हम लिख लेते हैं रागव gets up रागव सुबह क्या करता है छे बज़े उठता है He takes shower अब बात कर लो या shower कर लो He takes shower at 7 a.m. वो सुबह साथ बज़े शनान करता है He has his breakfast at 7.45 a.m. पौने आठ बज़े वो अपना breakfast करता है He goes to school at 8 a.m. और वो आठ बज़े school जाता है He takes his lunch at 11 a.m. 11 बज़े वो अपना lunch करता है He goes to home back at 2.10 p.m. और दो बज़ कर 10 मिंट पर वो वापिस आ जाता है तो प्यारे बच्चो इस तरह से हमने ये worksheet complete कर ली है अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना थैंक यू वजू दो ओड़ दे